Kinetic energy से। तो देखिए, कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट होती है, ठीक है, किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट है, जैसे कि मैं काम कर रही हूँ, आप काम कर रहे हैं, तो हमारे अंदर क्या है, उस जब हम मूव कर रहे हैं, ठीक है, मैंने मान लो मैं ए पॉइंट से बी पॉइंट तक गई, ठीक है, तो मूविंग पोजीशन में हूँ, तो मेरी बॉडी के अंदर एक energy होगी, जो उस energy, वो energy क्या कर रही है, वो यहाँ, यहाँ से यहाँ तक मेरी बॉडी को पहुँचाने में काम कर रही है, Work डन कर रही है। तो कुछ ना कुछ तो energy होगी मेरी बॉडी के अंदर, तभी तो मैं यहाँ से यहाँ जा रही हूँ। Energy नहीं होती तो मैं Work ही नहीं कर पाती, ठीक है। तो ये energy यानी कि जो मूविंग स्टेट में होगी उसे हम कहते हैं Kinetic energy. तो टेक्निकल डेफिनेशन में हम देख लेते हैं। तो टेक्निकल डेफिनेशन की टर्म्स में अब अगर हम देखें तो Kinetic energy जो है, the energy possessed by a moving body, ठीक है, किसी भी मूविंग बॉडी के, अ, अंदर जो भी energy पोजेस्ड होती है by virtue of its motion, क्योंकि मोशन हो रहा है तो उस मोशन के वर्च्यू की वजह से उस मूविंग बॉडी के अंदर जो energy पोजेस्ड है that is our kinetic energy, वो Kinetic energy कहेगी। तो अगर हम इस पे अगर हम बात करें, अगर बहुत ही जैसे मान लीजिए हमारे, अ, सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स जो हैं धीरे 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 बहुत स्लोली स्लोली मूव कर रहे हैं, ठीक है, बहुत स्लोली मूव कर रहे हैं, सो, सो वहाँ पर क्या है, आप लोगों को ये नहीं देखना है कि उसकी स्पीड कितनी है, वो स्टिल क्योंकि कुछ ना कुछ जो है मूवमेंट कर ही रहे हैं, धीरे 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 मूव कर ही रहे हैं। सो उसके अंदर क्या है, प्रेजेंट है Kinetic energy, क्योंकि किसी भी बॉडी जो मूविंग बॉडी होगी उसके अंदर उसके मोशन की वजह से जो energy होगी वो Kinetic energy होगी। हमें ये नहीं देखना है कि वो कितने स्पीड में चल रहा है, ठीक है, अगर वो बिल्कुल स्लो स्लो भी चल रहा है तो भी उसके अंदर Kinetic energy प्रेजेंट होगी। सो, अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं Kinetic energy को लेकर, वो देख लेते हैं, जिन्हें आपको याद भी रखना है। देखिए, Kinetic energy जो होती है किसी भी मूविंग बॉडी के अंदर, तो उस मूविंग बॉडी के अंदर जो उसकी वेलोसिटी होगी वो इक्वल होगा कि कितना Work डन वो कर सकती है उस पर्टिकुलर वेलोसिटी में। तो देखिए, अगर मान लीजिए इन शॉर्ट मैं लेमन लैंग्वेज में आपको बताती हूँ कि अगर ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाना है, ठीक है, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाना है, मुझे कहा कि अगर जो सबसे जल्दी पहुंचेगा उसे प्राइज मिलेगा, तो मैं बहुत तेजी तेजी से भागूँगी, तेजी से भागूँगी, किसकी लालच में, प्राइज के चक्कर में। तो मैं यहाँ पर क्या है, मैंने एक मिनट में मान लीजिए डिस्टेंस कवर कर लिया। अब अगर ये मुझे प-, प्राइज मनी ना मिले, ठीक है, अब मुझे कोई प्राइज मनी का नहीं पता है, तो मैं क्या करूँगी, ए से बी तक यानी कि डिस्टेंस सेम है, लेकिन मैंने अब यहाँ टेन मिनट लगा दिए। क्यों? क्योंकि मुझे प्राइज मनी की कोई वो ही नहीं है, कि कोई डिमांड ही नहीं थी। तो देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ से भागती भागती यहाँ जाऊँगी, ठीक है, क्योंकि मुझे जल्दी करना पड़ेगा, तो यहाँ पर किसी मैं मूव करूँगी, मूव करूँगी तो मेरे बॉडी के अंदर क्या आ जाएगी, Kinetic energy.
तो मैं जैसे जैसे भागूँगी, क्योंकि मैंने एक मिनट में कवर कर लिया है पैसों के चक्कर में, या हम ये कहें प्राइस के चक्कर में, ठीक है, तो मैंने जल्दी से कवर कर लिया है, तो मैं Kinetic Energy जो मेरे बॉडी के अंदर होगी वो ज्यादा होगी, क्योंकि मैंने ज्यादा वर्क डन किया है, ठीक है। आप अगर आप देखें बहुत तेज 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 भागते हैं तो आपको पसीने छूट आते हैं, यानी कि आपकी energy रिलीज हो रही है। तो एग्जैक्टली वहाँ पर क्या है, Kinetic Energy मेरी ज्यादा हो जाएगी एज कंपेयर टू कि मैं धीरे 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 चींटी की चाल की तरह मैंने इसी, अ, सेम डिस्टेंस को 10 मिनट में कवर किया। तो यहाँ पर मेरी जो Kinetic Energy है स्टिल अभी भी है, लेकिन अगर मैं बात करूँ इसके, तो इसके कंपैरिजन में ये Kinetic Energy क्या होगी, स्लो होगी। तो यानी कि अगर हम कितना भी वर्क डन है पूरा करते हैं, बहुत जल्दी पूरा करते हैं, तो वो डिपेंड करता है कि हमने Kinetic Energy ज्यादा लगाई होगी, ठीक है। सो, अब अगर हम यहाँ पर बात करें सेकंड पॉइंट की, तो every moving object has kinetic energy in them. अब हर एक बॉडी जो है उसके अंदर क्या होगा, Kinetic Energy होगी, और उसमें हमें ये नहीं देखना है कि वो, अ, इतनी स्पीड में चल रहा है कि वो बहुत धीरे चल रहा है। अगर वो जरा सा भी मूव कर रहा है, धीरे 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 मूव कर रहा है, तो भी उसके अंदर कुछ ना कुछ certain amount of kinetic energy उस बॉडी के अंदर ऑलरेडी पोजेस्ड होगी। अब हम देखें third point, it increases with its speed. यही जो बात कही, ठीक है, Kinetic Energy जो है जैसे जैसे हम वेलोसिटी बढ़ाते जाएँगे, काम करने की क्षमता को बढ़ाते जाएँगे, हमारी जो ये Kinetic Energy है वो भी क्या है, इंक्रीज होती जाएगी। फोर्थ पॉइंट देखिए, kinetic energy of a moving body can be measured by the work done by it before coming to rest. अब सपोज कर लीजिए एक बॉडी ऑब्जेक्ट है, ठीक है, you point से स्टार्ट हुआ था और वो ए, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक गया, और सेम बॉडी है, ठीक है, ये ए पॉइंट से बी पॉइंट तक गया, तो उसकी जब यहाँ पर है फाइनल पोजीशन, तो यहाँ उसने ये डिस्टेंस कवर किया। और अगर हमसे कोई पूछना चाहता है, हमसे पूछ रहा है कोई कि इसमें मेजरमेंट क्या होगा, हम उसकी Kinetic Energy को कैसे निकाल सकते हैं, तो देखिए क्या है, बहुत सिंपल सा, कि किसी भी ऑब्जेक्ट की Kinetic Energy को हम तब तक निकाल सकते हैं जब तक वो रेस्ट पर नहीं आ जाता। अब ये बी पॉइंट पर आकर इसने डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, तो ये बी पॉइंट पे आके स्टॉप हो जाएगा। तो इस पीरियड के अंदर हम अगर मेजर करें तो वो क्या कहलाएगी, जब मूविंग पोजीशन में थी बॉडी तो वो क्या होगी, उसका मेजरमेंट हो जाएगा Kinetic Energy का। सो आई होप ये क्लियर हो गए होंगे आपके आपको ये सारे पॉइंट्स। आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सो, अब हम करने जा रहे हैं equation of kinetic energy. So suppose कर लीजिए हमारे पास कोई एक बॉडी है एम मास की, ठीक है, इस बॉडी को ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाना है, तो ये जब ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाएगी तो ये वर्क कुछ ना कुछ तो वर्क मतलब ये परफॉर्म कर रही है, ठीक है, वर्क डन हुआ है और फोर्स लगा है, इस बॉडी ने इस डायरेक्शन को फोर्स लगाया है, तभी जो है यहाँ से आगे को बॉडी मूव हुई है। जब बॉडी मूव होगी तो वर्क डन जो है वो क्या होता है, हमने पढ़ा था पहले ही, तो वर्क डन जो है वो होगा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो फोर्स लग रहा है।
अब क्योंकि बॉडी you position यानी कि बॉडी ए पॉइंट से बी पॉइंट पर गई है तो उसकी फाइनल और इनिशियल वेलोसिटी में चेंज आ रहा है। अब इस वेलोसिटी में यानी कि यू और वी में चेंज आया है, ठीक है, इनिशियल से फाइनल वेलोसिटी में चेंज आया है, जिसकी वजह से एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा, क्योंकि चेंज इन वेलोसिटी एक्सेलरेशन जो है वो प्रोड्यूस होगा। तो देखिए हम Work done जो है यानी कि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट है, इसे हम कैसे लिखते हैं? हम फोर्स जो हमने चैप्टर किया है उसमें हमने बहुत सारी जो है इक्वेशंस पढ़ी थी, ठीक है, उसी इक्वेशन से हम इसको बनाएँगे, फाइंड आउट करेंगे। सो, ये देखिए यहाँ पर क्या है, v square minus u square is equal to two A S. ये हमने अपने फोर्स वाले इक्वेशंस जो है उस चैप्टर में हमने पढ़ी थी। सो, यहाँ से क्या है, हम यहाँ से हम डिस्प्लेसमेंट यानी कि एस जो है उसको निकाल सकते हैं। वो क्या निकल के आएगा, v square minus u square upon two A. तो ये डिस्प्लेसमेंट जो है इसकी वैल्यू हम यहाँ पुट कर सकते हैं। तो जब हम इस डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास यानी कि जो Work है हम उसको W से अगर डिनोट करें, और फोर्स क्या है, फोर्स लग रहा है एम ए, ठीक है, फोर्स एम ए हमने फोर्स वाले चैप्टर में ही पढ़ा था। तो फोर्स की वैल्यू क्या होती है हमारे पास एम ए, और डिस्प्लेसमेंट जो है हमारे पास क्या आ गया यानी कि एस, जिसको हम लिख सकते हैं M A into v square minus u square upon two A. अब यहाँ से आप अगर देखें तो ये इससे कट हो जाएगा, ठीक है, इस टू को मैं यहाँ लेके जा सकती हूँ, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं half M v square minus u square, हम इसे लिख सकते हैं। अब अगर मान लीजिए कि जो ऑब्जेक्ट था वो स्टेशनरी था, यानी कि जीरो वेलोसिटी थी उसकी, अगर u इक्वल टू जीरो था, सो यहाँ पर अगर हम जीरो पुट कर देंगे तो हमारे पास जो Work है वो क्या निकल आएगा, वो निकल आएगा हाफ एम, क्योंकि वी स्क्वायर माइनस यू यानी कि जीरो, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा W is equal to half M V square. अब क्योंकि ये बॉडी जो है मूव कर रही थी ए पॉइंट से बी पॉइंट पर, ठीक है, ये बॉडी ए पॉइंट से बी पॉइंट तक मूव करके गई है। जब हमने अभी जस्ट पढ़ा है कि किसी भी मूविंग बॉडी है उसके अंदर क्या होता है, Kinetic energy होती है, और वो energy उतनी, Work done उतना ही होगा जितना उस बॉडी के अंदर energy होगी। तो यहाँ से हम ये लिख सकते हैं कि Work done जो है वो इक्वल है Kinetic energy के। सो, इस W यानी कि जो Work done है इसको हम लिख सकते हैं कि ये Kinetic energy है उस ऑब्जेक्ट की, तो हम Kinetic energy को हम लिख सकते हैं half M V square. So ये हमारी इक्वेशन है I hope आप लोगों को पता चल गया होगा कि हमने इसको कैसे डिराइव किया है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। हमने स्टेप बाय स्टेप इसको किया है। तो यहाँ से क्या पता चला हमें कि कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट जो होती है, ठीक है, तो वो क्या है, जितना Work डन कर रही है वो उसके अंदर जो energy है वो है, ठीक है। और इस एक्सप्रेशन को हम कैसे देते हैं, के ई, यानी कि kinetic energy is equal to half M V square. M क्या होगा, उस बॉडी का, ऑब्जेक्ट का मास, और वी स्क्वायर क्या होगी, उस बॉडी की वेलोसिटी। ओके।